स्वागत है आपका the Himalayan study YouTube channel पर। हम आशीष कुमार रस्तोगी आज आपके सामने हम महत्वपूर्ण वीडियो लेकर आए हैं और इस वीडियो में आज हम आपको बताएंगे कि किस प्रकार जूता कारोबारी का बेटा बना IAS ऑफिसर। इसलिए आप लोग इस वीडियो को पूरा जरूर देखें और आप लोग हमारे इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो देखिए, इसमें आपके सामने ये जो फोटो लगी हुई है, इनका नाम है शुभम गुप्ता और वर्तमान पद है इनके पास IAS ऑफिसर का, यानी कि इन्होंने सिविल सर्विसेज की परीक्षा पास की है। और इनका जन्म स्थान है जयपुर। पिता का बिजनेस है, जूता कारोबारी है इनके पिता। और इन्हें जो है काफ़ी कठिन समस्या का सामना करना पड़ा था IAS ऑफिसर बनने के लिए। इसी वीडियो में हम आपको बताएंगे किस प्रकार शुभम गुप्ता ने जो है अथक परिश्रम करने के बाद IAS की परीक्षा पास की है। और इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुप में शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो का फ़ायदा उठा सकें, क्योंकि जो लोग तैयारी कर रहे हैं IAS ऑफिसर के लिए उन सभी को ये वीडियो ज़रूर देखनी चाहिए। तो इसके बाद हम देखते हैं आगे, इसमें देखिए, इसमें लिखा है कि तीन भाई बहनों में छोटे शिवम, यानी कि ये सबसे छोटे हैं। और इसमें लिखा है कि शिवम और उनकी बहन का स्कूल काफ़ी दूर था और प्रतिदिन ट्रेन से जाते थे, यानी कि इनका जो स्कूल था वह काफ़ी दूर था और यहाँ पर जाने के लिए इनको एकमात्र सहारा था, वो भी ट्रेन का। और इसी ट्रेन में जाते हुए और आते हुए ये पढ़ाई करते थे। और इसमें आगे दे रखा है, जब शुभम आठवीं कक्षा में थे तब उनके बड़े भाई आईआईटी की पढ़ाई के लिए बाहर चले गए थे। यानी कि जब ये एट्थ क्लास में थे शुभम गुप्ता, तो उस समय इनके जो बड़े भाई थे वह आईआईटी की तैयारी करने के लिए, पढ़ाई करने के लिए बाहर चले गए थे, जिससे जो है घर का पूरा जो है, यानी कि जो एक तरीके से पूरा काम इन्हीं को करना पड़ा था और पिता की भी सहायता करनी पड़ी थी इन्हें। और इसमें लिखा है कि दसवीं कक्षा के अच्छे नंबर से पास हुए, यानी कि दसवीं कक्षा में ये अच्छे नंबर से पास हुए, तभी से इन्हें जो है सलाह दी गई थी कि ये जो है साइंस की पढ़ाई करें। इन्हें सभी लोगों ने ये सलाह दी थी कि यानी कि साइंस की पढ़ाई करो आगे के लिए, क्योंकि इसमें ज़्यादा स्कोप है। लेकिन इन्होंने जो है कॉमर्स में पढ़ाई करना चाहते थे ये, इसलिए इन्होंने अपना सब्जेक्ट कॉमर्स रखा था और इसी में इन्होंने जो है आगे की पढ़ाई पूरी की है।
और आपको बता दें इसमें हम इन्होंने इंटर करने के बाद और इसके बाद स्नातक इन्होंने जो किया है वह दिल्ली से किया है। इसमें दे भी रखा है कि फिर इन्होंने दिल्ली में पढ़ाई की थी, क्योंकि दिल्ली चले गए थे। लेकिन इनकी इच्छा ये थी कि दिल्ली में एक कॉलेज है और वो जो है आपका एक तरीके से काफ़ी फेमस कॉलेज है जिसमें ये एडमिशन लेना चाहते थे और उस कॉलेज का नाम है Shri Ram college of commerce. इसमें इनकी पढ़ने की इच्छा काफ़ी थी, लेकिन इस कॉलेज में इनको एडमिशन नहीं मिला, इसलिए इन्होंने किसी अन्य कॉलेज में एडमिशन ले लिया और इन्होंने एम कॉम की पढ़ाई भी उसी कॉलेज से की थी। और साथ में इन्होंने जो है सिविल सर्विसेज की परीक्षा की तैयारी करनी शुरू कर दी इन्होंने। लेकिन इनको ये शिक्षा किसने दी, किसने बताया कि इन्हें सिविल सर्विसेज की परीक्षा की तैयारी करनी चाहिए? और ये जानकारी इनको दी थी इनके पिता चाहते थे कि इनका लड़का यानी कि शुभम गुप्ता जो है एक IAS ऑफिसर बने। और इसमें आपको बता दें कि इन्हीं की जो है प्रेरणा से इन्होंने ये जो रैंक प्राप्त की है ये इन्हीं के आशीर्वाद हैं, क्योंकि दिल्ली में पढ़ाई करने गए थे, कोई इनका उद्देश्य नहीं था, लेकिन इन्होंने साथ में पढ़ाई करनी शुरू कर दी सिविल सर्विसेज के लिए और इन्होंने जो है सफलता प्राप्त की। तो इसी प्रकार आपके लिए नई नई वीडियो हम लेकर आएंगे, क्योंकि ये वीडियो आपको एक मोटिवेशन के रूप में काम करेगी जो लोग तैयारी कर रहे हैं सिविल सर्विसेज के लिए। क्योंकि जीवन में कई प्रकार की समस्या आती हैं, आर्थिक समस्या सबसे मेन होती है, क्योंकि जो लोग इस कंडीशन से गुजरे हैं उनको सभी को ये मालूम होगा, लेकिन हिम्मत नहीं हारते कोई व्यक्ति, जैसे कि शुभम गुप्ता ने भरसक प्रयास किया। तो ये वीडियो आपको कैसी लगी आप लोग हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, ताकि हम इसी प्रकार की नई नई वीडियो आपको इसी चैनल के माध्यम से प्रोवाइड कराते रहेंगे। तो देखते रहिए आप लोग हमारा channel the Himalayan study YouTube channel. धन्यवाद।